भजन सहिता अध्याय चवदह भजन सहिता अध्याय चवदह मुर्ख ने अपने मन में कहा है कि कोई परमेश्वर है ही नहीं वे बिगडगए उन्होंने गिन communal काम किये है कोई सुकर्मी नहीं परमेश्वर ने स्वर्ग में से मनुश्रों पर दुश्की की है कि देखे कोई वद्धिमान कोई परमिश्वर का खोजी है या नहीं वे सब के सब भटक गए वे सब भरष्ट हो गए कोई सुकर में नहीं एक भी नहीं क्या किसी अनर्थकारी को कुछ भी ग्यान नहीं रहता जो मेरे लोगों को ऐसे खा जाते है जैसे रोटी और परमिश्वर का नाम नहीं लेते, वहां उन पर भैचा गया, क्योंकि परमिश्वर धर्मी लोगों के बीच निरंतर रहता है, तुम तो दीन की युक्ति की हसी उड़ाते हो, इसलिए कि यहवा उसका शरन स्थान है, भला हो कि इस्रायल का उद्धार सीयों से प्रगण होता, जब यहवा अपनी प्रजा को दासत्व से लवटा ले आएगा, तब याकुब, मगन और इस्रायल आनंदित होगा.